माग गंगा के किनारे हिमाले की गोद में ये देव गुमी का शांती कुण्च जहां से इस तपु भूमी से तप और तपश्चा की भूमी से हम युग बदलना हैं और व्यक्ति निर्मान की एक संस्कती संस्कार दिशा लेकर जाएंगे आचारे तपोनिष्ट वेदनिष्ट जिनोंने लाखों लोगों के क्रोडों लोगों के जीवन को बदलने का काम किया आध्यात्मिक के माध्यम से संस्कृति और संस्कार के माध्यम से आचारे स्री राम जी हमारी पुजिवन्दन माता भगवती देवी जिनोंने इस देश में नहीं पूरे विश्ट के अंदर जिनके आध्यात्मिक विचारों को के माध्यम से यग्य के माध्यम से मंत्र उचारण के माध्यम से जिनोंने आत्मिक शांती प्राप्त की और उस आत्मिक शांती से एक युग बदलने की जो उनका संकल्ब था आज हम वह उनके सपनों को पूरा होते देख रहे हैं और उसी देवतुल्य विचारों से उन देव सपनों से उन्होंने एक ऐसे विश्विध्याले के इस्तापना की जो हमारे इस वर्तमाल परिपेक्ष के अंदर जब किसी को पता नहीं था कि एक दोर आएगा जब भोतिक युग का दोर आएगा शिक्षा में भोतिक शिक्षा का युग आएगा लेकिन उस समय उन्होंने देखा था कि दुनिया के अंदर युग को परिवर्तन करना विक्ति के जीवन कर निर्मान करना है उसको चरित को निर्मान करना है तो एक ऐसे विश्विध्याले के आउश्चता है जिस विश्विध्याले के अंदर आध्यात्मिक शिक्षा भी हो आधुनिक शिक्षा भी हो और विज्ञान और टेक्नोलोजी की शिक्षा भी हो और एक ऐसा विश्विध्याले का विचार उनके मन में आया था जा आध्यात्मिक और विज्ञान का एक समिशन करते हुए और जिस विश्विध्याले का पढ़ने वाला विध्यारती केवल शिक्षा प्राप्त न करें मोलिक रूप से उसके जीवन के अंदर उसका जीवन परिवर्तन आध्यातिक मुल्यों से हो भारतिय संस्क्रती से हो जो तपोवेद ज्यानी आचारे जी का विचार था उन विचारों से और प्रत नोजवान विध्यारती निकले और देव संस्क्रती विश्विध्याले के इस्तापना के बाद हमारे कुलपती उलधीपती डाक्टर प्रने पांडे जी ने इस दिशा में इस विश्विध्याले को संचालित किया लाट्टर चिन में पांडे जी के विचार आपने सुने उनके विचारों के आध्यात पे एक संस्क्रती संस्कार और भृष्यमिवेक्ती का निर्मान कैसा होना ची हम मनुष्य जीवन को प्राप्त करकर क्या प्राप्त करना चाहते हैं इस लक्षों की दिशा उन्होंने आपको बताने का काम किया यहां के कुलपती शरत पांडे जी यहां के सभी आचारे जो इस देव संस्क्रती विद्याले में जिनको देव की किरपा हुई कि उन्हें इस विश्यद्याले में प्रवेश मिला अध्यापन अध्यापन शोद का उनको अवसर मिला वह सभी विध्यारती और विशेश रूप से उनके अभिवावक माता पिता जिनोंने गुर्कुल पद्दती के इस देव संस्कृति विश्विध्याले के अंदर केवल शिक्षा प्राप्ट करने नहीं शिक्षा के साथ आध्याक्तिक और संस्कार प्राप्ट करने के लिए भीजा वो सब माता पिता भी धन्यवात के पात रहें मैं जब भी इस धर्ती पर आता हूं मुझे नई आध्यात में कुर्जा मिलती है नई शक्ति मिलती है और कार्यकरनी की नई पहर्णा मिलती है इस धर्ती पर ऐसी उर्जा है और इसी उर्जा कि इस धर्ते और विशेशुक्षे शांतिक उन्ज जा रोज यगों से सुभश शुरुआत होती है यगों मंत्र से जाँ शुरुआत होती हो उस विश्ध्याले के बातरण में आप जब यहां से उपाधी प्राप्ट करकर निकलेंगे तो इस देश के आध्यात में संस्कती दूद के रूप में केवल पूरे देश में नहीं पूरे विश्व के अंदर में तुद करें मुझे कुशी है कि इस विध्याले में अपने कई पाठे कर्मों के माध्यम से यहां शिक्षन प्रशीशन शोद का कारियोजना बनाए शिक्षन प्रशीशन शोद के साथ जीवन प्रबंद आज आप नए टेक्नोलोजी के अंदर नए बच्चों को अगर सबसे ज्यादा प्रसंद है तो लगता है कि हमारा जीवन प्रबंदन सबसे महध्पुन इस्सा आज लेक्ति के जीवन का बन गया है कि जो कुछ मेही मेरी जिन्दिगी का महध्पुन शन है जो भी समय है वो समय मेरे जीवन प्रबत में ऐसा होना चीए ताकि मेरे माध्यम से समाज के अपने करते वोड़ायतों को निभाते हुए किस तरीके से जो युक परिवर्तन का सपना आचारेदी ने देखा था वेक्ति परिवर्तन वेक्ति निर्मान का सपना देखा था परिवार निर्मान का सपना देखा था उस सपने को आप पूरा करने के लिए यहाँ से निकलेंगे और ऐसी शिक्षा यहाँ पर आपको मिलेगी एक बहुत कम समय के अंदर दो दशक के अंदर इस विश्विध्याली के ख्याती केवल राष्टी निया अंतराष्टी स्तर्प है देश की पिचत्त से ज़्यादा विश्विध्याले सलस्ताओं का एफिलिटेट यहाँ पर है और यहाँ होने वाले रिसर्च शोद अध्यान अध्यापन और दुनिया में हो रहे शोद अध्यान अध्यापन के संत युकारियुद्ना के माध्यम से आपको एक अच्छी शिक्षा और एक अध्यापन करने का एक सवशिष अवसर इस देव स्वस्कति विश्विध्याले में मिल रहा है क्योंकि आच्छी ने उस समय विचार किया था कि इस विश्विध्याले से का केवल शिक्षा का और भोद्धिक संता का विखास नहीं करना उनका विचार था मनुष्य को भी गड़ना मतलब मनुष्य को निर्मान करना और मनुष्य के निर्मान के लिए ही उन्होंने जो तप तपश्या की जो जीवन के अंदर उन्होंने ज्यान अर्जित किया उस ज्यान को नए नोजवानों को मिले ये उनकी कल्पना थी और इसलिए उन्होंने कहा था कि हम सुद्वेंगे तो युक सुद्वेगा आज यथार्त में है कि भारत को अगर हम संस्कृतिक राष्टवाद का देश बनाना चाहते हैं तो हर वेक्ति अपने दायतों करतेओं को निभाते वे संस्कृति संस्कार और वेक्ति निर्मान के साथ अपनी कर्म शील कर्म योग के माध्यम से इस भारत को वेबर पर पहुंचा सकते हैं इसलिए हमारे प्रधानमंति जिने कहा कि कि दुनिया का अगर भारत को सर्शिष्ट देश बनना है तो हमें हमारी संस्कति संस्कार आधु निक्ता के साथ ने टेक्नोलोजी ने इनोवेशन के साथ साथ हमारी प्राचीतम शिक्षा पद्दती और हमारे प्राचीतम संस्कति को लेकर आधु निक्ता की और बढ़कर नए भारत का निर्मान करना है और आज हम इस निशाद के अंदर भारत को देख रहे हैं कि आज हमारा नोजवान इसी तप्व भूमी से निकल कर एक संस्कति राजबूत के रूप में पूरी विश्च के अंदर भारती संस्कति को पोचाने का काम करेगा विध्यारते साथियों दुनिया के अंदर जो कुछ भी परिवर्टन हो रहा है उस परिवर्टन को देखते हुए भारत ने एक नई दिशा दुनिया को दिये है कि बहुत बदलते दुर्ट में हमने सो साल के इस परिपेक्ष में देखा है कि सो साल में एक समय होता था कि एक देश का शाषन पूरे विश्च के अधिक्तम देशों में होता था इस शाषन सो साल में प्रिश्टिया कितनी परिवर्टन हुई यह परिवर्टन प्रिश्टिती करने के लिए कितने तपों लोगों ने अपने जीवन को समर्पन किया पहले आजाजी की लड़ाई लड़ी आजाजी की लड़ाई जहां एक तरफ हमारे कुछ करांतिकारी थे कुछ आध्यात्मी थे कुछ लेखत थे पत्तकार थे आचारे जी ने अपने ग्यान अम्रत के माध्यम से आजादी के उस समय आंदूलन में योगदान दिया और उन्हों ने कहा कि आजादी के योगदान के बाद अगर देश के नो निर्मान को करना है तो हमें सेस्टम शिक्षा पद्धती लाना पड़ेगा और शेष्टम शिक्षा पद्दती लाने के लिए जैसा डाक्टर चिन्मेजी ने कहा कि एक सेष्टम विध्याले महाविध्याले का निर्मान होना चीए ताकि जो आने वाली पीडी का हम निर्मान करना चाहते हैं जो हमारे यूग के निर्मान को परिवर्तन करने के नितुत करने वाली है उस पीडी को हमें कैसी शिक्षा देनी है कैसे संस्कार देने है और आज हम लंबे दस्कों के बार आज हम यह कह सकते हैं कि हम हमारी प्राचिन तब शिक्षा पद्धतियों की और बढ़ रहे हैं आज दुनिया के किसी भी देश में चले जाएं जिसको आप पढ़ते हैं योग के रूप में आज अंतराश्टी योग के रूप में पुरा देश इमानने लगा है कि वेक्ति के स्वास्त के लिए योग जीवन की सरुष्टेश्ट पद्धति हैं और आचारी जी ने उस समय विचार किया था कि योग विज्ञान और हमारी जो चिक्सा पद्धती है आईवेग उस चिक्सा पद्धती के बाध्यम से ही हम लंबे समय वेक्ति को स्वस्त रख पाएंगे मन से और शरी से और इसी लिए आज इस देव संस्कृति विश्विध्याले के अंदर आपने देखा होगा कि इसी तरीके की शिक्षा आपको मिल रही है जिसके अंदर ग्यान भी है विज्ञान भी है और उसके साथ साथ आधुनिक शिक्षा पद्दती भी है लेकिन उस आधुनिक शिक्षा पद्दती में सबसे महर्पुन वेक्ति निर्मान और चरित निर्मान की शिक्षा पद्दती सबसे महर्पुन हिस्से को माना आ गया है इसलिए मुझे आशा है कि आने वाले समय के अंदर हम इस देव संस्कृती विश्रिध्याले की एक अच्छी शिक्षन पद्दती के माध्यम से हम एक नए जुक की शुरुआत करेंगे और यहां पढ़ने वाला विध्यारती आने वाले समय के अंदर हमारे जो ग्यान सरुशिष्ट ग्यान हमने प्राप्त किया है उस ग्यान के प्रकाश को समाज के अंतिम वेक्ति तक पहुचाने का काम करेंगे क्योंकि जो कुछ भी हमने प्राप्त किया है वह समाज के लिए बेश के लिए और जब हम इस करते भाव से हम इस देश भक्ति राष्ट भाव से काम करेंगे कि जो कुछ भी मैंने शिक्षा अध्यान अध्यापन शोत प्राप्त किया है उसका मैं उप्योग समाज की जीवन बदने में लगा हूँ एक अच्छे विशिध्याले से पढ़ने का जो ज्ञान मुझे प्राप्त किया उसकी ज्ञान की जोती के प्रकाश को समाज के अंतिम वेक्ति के जीवन में उजाला करूँ यही हमारा समर्पन और सेवा का भाव वना चीए और मुझे आशा है क्योंकि यहाँ पर पढ़ने वाले विध्यार्ति के मन में आध्यात में धर्म और संस्क्रति और आचारे जी का दिया हुआ संदेश हमारे जीवन में नया परिवर्तन करेगा और मुझे आशा है कि एक हम सिष्ट युवा बनेंगे और सिष्ट युवा बनाने का काम का संकर्प नियाद से लेकर जाएंगे और जिस तरीके से 20 वर्षों के अंदर देव संस्क्रति विश्ध्याले ने अंतराष्टी इस्तन पर इस्विश्ध्याले का कीरतिमार हासिल किया है जो आपने या हां अध्यान अध्यापन सौथ रिसर्च किया है उस रिसर्च सोथ का लाब आने वाली पिडी को मिले ि क्योंकि आज समय हैं कि हमें नवाचारू करने का नया बिस करने हैं कि और हमारे नोजवान आज दुनिया के अंदर भारत मित्तत कर रहा है तो हमारे युजवाओं के बौद शमता के करन कर रहा है और इसलिए हम संस्कति संस्कारों को भी लेकर चल रहे हैं और टेक्नोलोजी के अंदर भी हमारा नोजवान नितुत कर रहा है यह विज्ञान और आध्यात्मिका समिशन कि आने वाले समे के अंदर भारण दुनिया का मिक्तुत करेगा क्योंकि हमने बोतिक करे हैं और वहुतिक को थो देखा। इसके समय बदलता बदल रहा है और इस बदलते समय के अंदर उस समय आचारे जी ने एक दूर दश्टी के माध्यम से जो देव सपना देखा था और में आच जो सामने मेरे सामने देख रहा हूँ जिस तरीके से अमरे युवाओं को युवा महिला विध्यारतियों को हमारे आचारें को जिन आचारें ने तप तपश्या समर्पन सेवा से इस शांति कुछ पे अपने जीवन को समर्पित के हैं मैं ऐसे हजारों परिवारों को जानता हूं मेरे इलाके के अंदर जुनों ने अपने परिवार को धन्य सब को छोड़ दिया, जिनके पास करोणों की संपतिया हैं, वो शान्ति कुछ में आकर सेवा का काम करते हैं। मैं ऐसे कई परिवार को जानता हूं, जिन परिवार रोज शराप का सेवन करना, जीवन की गई दिशा, एक गलत दिशा के ओड़ जाना, ऐसे कितने ही परिवारों ने आचारे के जी के विजारों से, उनके संदेश से, उनके तप तपश्चा के कारण, उन परिवार पूरा का पूरा त्याग करकर और आचारे जी के सेवा में लगे और उन्होंने क्यों अपना तप तपश्चा नहीं की, उन्होंने पूरा जीव और आज इसलिए भारत के अजिक्तम रिलाकों के अंदर गायत्री प्रिवार के इस आध्यात्मिक संस्क्रती यग्य मंत्र और यग्यक से पेदा होने वाली उर्जा उसके कारण भारत में दुनिया के कई देशों के अंदर मैं जाता हूँ तो वाँ गायत्री प्रिवार के लोग मुझे बिलते हैं तो मुझे गर होता है कि हमारे आध्यात्मिक और संस्क्रती के राजदूत आध्या के अधिक्तम देशों के अंदर है आचारे जी की पेर्णा से निकलें और एक समय आएगा जम आध्यात्मिक संस्क्रती के हमारे राजदूत भारत के यश्ट गोरों को दुनिया में बढ़ाएंगे और जो हमने एक समय दुनिया को विचार दिया था कि आध्यात्मिक संस्क्रती और धर्म के माध्यम से ही विक्ति का निर्मान हो सकता है उस संकल्प को हम पूरा होते देखेंगे आप सभी को भहुत-भहुत धन्यवाद पुन्याएं मैं कुलपती जी पढ़ने पांड़ा जी को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं दाक्टर चिनमे पांड़े जी को कि आपने मुझे यहाँ पर बुला कर आप सबसे मिलने का मोका मिला मुझे भी नई उर्जा मिली नई पेर्णा मिली ताके मैं इस लोगतांति संस्ताओं के माध्यम से कि देश ऊच्ध के अंतिम वक्ती के जीवन में। हम सब सामुटा के साथ मिलकर किस तरीके से व्यक्तित निर्मान और स्यों को बदलकर स्यों को दायतों करते हूं को निबाते हुए किस तरेके से नए भारत का निर्मान कर सकते हैं Sudaysal yis